Hello students, welcome back to online classes. आज आपके लिए आपका Science का बहुत ही एकदम मस्त कॉन्सेप्ट वाला जो चैप्टर है लाइट Reflection एंड Refraction, ये लेके आया हूँ। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि ये Reflection और Refraction, ये दो ये जो दो टर्म्स है इसमें क्या डिफरेंस है। तो आइए हम पहले इसको देख लेते हैं। तो जो Reflection और Refraction है, यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूँ कि इन दोनों में क्या अंतर है। Reflection का मतलब होता है कि जब लाइट कोई सरफेस पे टकरा के स्ट्राइक बैक होती है, मतलब कि जो मीडियम में होगा वहीं से लाइट स्ट्राइक होके वापस जाएगी। और यहाँ पे नीचे जो मैंने ऐसी डिज़ाइन की है, इसका मतलब होता है, ये डिज़ाइन का मतलब होता है नॉन रिफ्लेक्टिंग साइड्स, ठीक है। मतलब कि एक ही साइड से रिफ्लेक्ट हो पाएगा, दूसरी साइड से रिफ्लेक्ट नहीं हो पाएगा, तो वो नॉन रिफ्लेक्टिंग साइड शो करती है। और ये रिफ्लेक्टिंग साइड है, तो यहाँ से लाइट टकरा के वापस आ रही है, तो ये हो गया क्या, Reflection. और Refraction की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे आर है। Refraction में क्या होगा कि लाइट एक मीडियम, जैसे एन वन मीडियम से एन टू मीडियम में पास हो जाएगी, ठीक है। तो उसमें से जो पास हो जाएगी उस टाइम पे वो लाइट जो है वो थोड़ी सी हल्की सी बेंड हो जाती है। तो लाइट रे मीडियम चेंज होने की वजह से वो पूरा हम डिटेल में Refraction का जब टॉपिक लगे तब पढ़ेगा। आज हम सिर्फ Reflection का डिटेल में पढ़ने वाले हैं, इनका डिफरेंस समझने के बाद। तो यहाँ पे Refraction जो है उसमें लाइट पास हो जाती है। आप लोग को एग्जाम्पल बताओ, आप सबको बचपन में भी आया था Science की बुक में, आप सबको पता है, आपने देखा भी होगा कि जब जो ग्लास होता है, ठीक है, उसमें पानी भर के जब आप पेंसिल रखते हो, स्टील के ग्लास में नहीं है, ग्लास के ग्लास में <laughs> तो उसमें आप ऐसे रखते हो तो पेंसिल थोड़ी बहुत अंदर से आपको कैसी लगती है, ब्रोकन, पर एक्चुअली में तो वो पूरी होती है, पर वो ब्रोकन दिखती है क्योंकि वो Refraction हो रहा है, वही चीज़। तो Refraction में ये चीज़ होती है। अब यहाँ पे ये दो का इतना डिफरेंस समझ में आ गया। Reflection जो फिनोमिनन है वो होता है Mirror में, Refraction जो है वो होता है lens में, lens में पास हो जाता है, Mirror में स्ट्राइक बैक होता है। ओके, समझ गए। तो इतना बेसिक डिफरेंस याद रखना। अब हम आज Reflection को पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। तो Reflection का स्टार्ट करते हैं हम कि लॉज ऑफ Reflection. तो दो लॉ है इसके इंपॉर्टेंट। पहला लॉ ऐसा है जो मैंने यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पे सबसे पहले तो एन क्या है वो समझा देता हूँ आप लोग को। एन मतलब होता है नॉर्मल टू द सरफेस, जो कि रियल में कोई सरफेस पे होता नहीं, हम कोई भी सरफेस पे ऐसे परपेंडिकुलर लाइन इमेजिंग करते हैं उसको बोला जाता है नॉर्मल टू द सरफेस. जैसे आपके ग्लोब पे हम जो ग्लोब पे ऐसे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस को हम करते हैं ना इमेजिंग, क्या बोलते हैं उसको, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड। वैसे इसमें जो हम इमेजिंग करेंगे उसको बोलेंगे नॉर्मल टू द सरफेस. और नॉर्मल टू द सरफेस से जो हमारा लाइट रे है जो आ रहा है उसको हम इंसिडेंट रे बोलेंगे। उसके साथ जो एंगल बनाएगा वो होगा एंगल ऑफ इंसिडेंस, और रिफ्लेक्ट होने के बाद जो रिफ्लेक्टेड रे जो है वो नॉर्मल से एंगल बनाएगा, वो होगा एंगल ऑफ Reflection. तो एंगल ऑफ ये थीटा वन है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये एंगल ऑफ Reflection, ये हमेशा सेम होते हैं। तो first law is the angle of incidence is always equal to angle of reflection, बहुत ईजी है। Okay, second law, incident ray reflected ray and normal to the surface, all three, ये, ये और ये, ये all three lie in the same plane at the point of incidence. जहाँ पे इंसिडेंस होता है ये वो पॉइंट पे वो तीनों एक ही जगह पे होते हैं, मतलब on the same plane. Okay, तो ये सेकेंड लॉ हो गया। ये सेकेंड लॉ जो है वो लॉ ऑफ Refraction जब हम पढ़ेंगे उसमें भी आएगा ये। यहाँ पे अब पहले हम देख लेते हैं कि टाइप्स ऑफ Mirror. तो मेनली मतलब जो यूज़ होते हैं हम देखते हैं तो एक तो plane mirror होता है, सबके घर में होता है। सुबह सुबह आप करते हो ना ऐसे ऐसे बाल वाल बनाते हो, सेट होते हो, रेडी होते हो, plane mirror, plane mirror सबके घर पे होता है। plane mirror में क्या होता है कि आप, अ, जो भी आपकी साइज़ है उतनी साइज़ दिखेगी, सेम साइज़ इमेज दिखेगी उसमें। दूसरी बात, उसमें जो इमेज दिखेगी वो रियल होगी या वर्चुअल? वर्चुअल, क्योंकि आप, आपके जैसा दिख रहा है, आप ही तो नहीं होते ना, रियल तो नहीं है ना वो, ठीक है, तो वर्चुअल इमेज होती है। तीसरी बात, उसमें इमेज जो है वो लेटरली इन्वर्टेड होती है। लेटरली इन्वर्टेड मतलब क्या कि अगर आप Mirror में ऐसे करते हो राइट हैंड अप, तो आपको वहाँ पे इमेज में लेफ्ट हैंड अप दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो ये ऐसे रिवर्स हो जाता है, ऐसे लेटरली इन्वर्टेड उसको बोला जाता है। तो plane mirror के बारे में ज़्यादा कोई डिटेल दी नहीं है आपको, क्योंकि आप उसको डेली यूज़ करते हो। plane mirror में ये चीज़ होती है वो आपको पता है, ठीक है। plane mirror का और एक कॉन्सेप्ट बता दूँ, जैसे कि समझो कि ये plane mirror है, ठीक है, यहाँ पे कोई बंदा खड़ा है और यहाँ पे उसकी इमेज दिख रही है, ठीक है। तो ये जो सपोज के ऐसा बोला है कि ये जो है, अ, ये Mirror से दो सेंटीमीटर दूर खड़ा है, ठीक है, तो उसकी इमेज उससे कितने सेंटीमीटर दूर होगी, तो चार सेंटीमीटर, क्योंकि वो जितना दूर खड़ा है उतना इमेज भी उतना दूर बनेगा, तो टोटल इनका डिस्टेंस हो जाएगा फोर सेंटीमीटर। ऐसा कोई ट्रिकी ऑब्जेक्टिव आए तो आपको आ सकता है, इसलिए बताया। अब मेन जो हमें पढ़ना है वो ये पढ़ना है spherical mirror के बारे में। तो spherical mirror मतलब क्या कि जो ऐसे कर्व वाले होते हैं, ठीक है, वो आपने कहाँ दिए देखे होंगे Mirror इमेज में, ठीक है, जहाँ पे ऐसे नहीं आप थोड़े मोटे पतले इस तरह के ऐसे अलग अलग दिखते हैं वो वाला। तो वो Mirror इमेज में आपने देखा होगा। तो spherical mirror में मेन दो टाइप होते हैं, एक होता है हमारा concave mirror, एक होता है हमारा Convex mirror. Concave mirror और Convex mirror में क्या डिफरेंस है ध्यान से सुनना। Concave mirror में जो कर्व के आउटसाइड वाली जो यहाँ पे मैंने लाइन बताई, इसका मतलब कि वो बाहर वाली जो ऐसे साइड है वो नॉन रिफ्लेक्टिंग होती है और अंदर से वो रिफ्लेक्ट होता है लाइट रे। देखो जैसे यहाँ पे आया और यहाँ से रिफ्लेक्ट होके जाएगा, जैसे एग्जांपल मैंने बताया। तो मतलब कि concave mirror में अंदर की साइड जो ऐसे कर्व होता है, कर्व के अंदर से साइड रिफ्लेक्ट होगा, बाहर की साइड नॉन रिफ्लेक्टिंग होगी। जबकि Convex में बाहर की साइड से Reflection होगा, अंदर की साइड नॉन रिफ्लेक्टिंग होगी, ठीक है। और ये लोग नॉन रिफ्लेक्टिंग कैसे करते हैं मैं समझाऊँ आपको। जैसे आपको पता है ग्लास होता है और ग्लास ट्रांसपेरेंट होता है, उसकी एक साइड पे पेंट कर देना, ठीक है, तो जनरली ग्रीन या ऐसा कलर लिया जाता है, तो कोई भी एक साइड से उसको पेंट कर दे तो वो क्या हो जाएगा, फिर वो नॉन रिफ्लेक्टिंग साइड हो गई दूसरी, तो एक ही साइड रिफ्लेक्टिंग हो गई और ऐसे बनता है वो।
तो यहाँ पे Mirror में Concave और Convex में समझ गए कि अगर आउटसाइड आपका जो है वो अगर नॉन रिफ्लेक्टिंग है और अंदर से रिफ्लेक्ट हो रहा है तो Concave, उसका उल्टा अंदर से वो नॉन मतलब ऐसे नॉन रिफ्लेक्टिंग पेंट है और आउटसाइड से वो रिफ्लेक्ट हो रहा है तो Convex Mirror. ठीक है, अब इसके हम कुछ टर्म्स, इंपॉर्टेंट टर्म्स समझ लेते हैं कि ये जो है इसमें टर्म्स क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको मैंने concave mirror इसलिए शो किया है क्योंकि ये ज़्यादा यूज़ होता है और इसमें आपको टर्म समझने भी ईजी पड़ेंगे। तो जो <clears throat> समझो कि इन्फिनिटी से वो जो लाइट रेज आ रहे हैं कितने भी, वो कोई एक पॉइंट पे मर्ज हो गए। जैसे कि आपको एग्जांपल बताऊँ कि हम मैग्नीफाइंग ग्लास लेते हैं, उसमें से सन को ऐसे एक पॉइंट पे बना देते हैं ना, तो जैसे जलन होती है या फिर रुई जल जाती है, तो वो मैग्नीफाइंग ग्लास क्या करता है, सनरेज के जो दूर से आ रहे हैं उसको एक पॉइंट पे मर्ज करता है। तो ऐसे जो लाइट रेज इन्फिनिटी से आने वाले एक पॉइंट पे जो मर्ज होते हैं वो पॉइंट होता है उसका focus, focus पॉइंट या फिर फोकल पॉइंट। ठीक है, focus या फिर फोकल पॉइंट। अब यहाँ पे फोकल पॉइंट से यहाँ पे जो एक लाइन पूरी पास होगी इमेजिनरी, ठीक है, वो होगी आपकी principal axis, जो कि इसके हमारे Mirror के एकदम सेंटर में से पास होगी, और वो सेंटर पॉइंट जो यहाँ पे आएगा Mirror पे उसको बोला जाएगा Pole. अब हम कोई भी मैथ्स में आपको पता है हम राउंडर से आर्क लगाते हैं, तो राउंडर से जैसे आर्क लगाते हैं तो कोई एक सेंटर तो बनता है हमारा, तो वैसे ही ये जो कर्व है ये spherical mirror का Concave होगा, तो उसका कोई सेंटर तो होगा, तो उसका जो सेंटर होता है उसको बोला जाता है centre of curvature. ठीक है, क्या बोला जाएगा, centre of curvature. और centre of curvature से Pole तक का जितना डिस्टेंस है उसको बोला जाएगा Radius of curvature. और यहाँ पे एक चीज़ आपको एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट बता दूँ, ये Radius of curvature हमेशा focal length से डबल होती है, मतलब ये आर ये एफ से हमेशा डबल रहती है। ठीक है, ये रिजल्ट हम न्यूमेरिकल में यूज़ करेंगे। अभी तो ये पार्ट वन है, पार्ट टू में lens और दूसरी थियरी कवर करूँगा, तीसरे पार्ट में हम न्यूमेरिकल का पूरा सेक्शन देंगे, उसमें मैं आपको और डिटेल में बताऊँगा। तो ये समझ में आ गया क्या क्या टर्म्स होती है, ये बोलो चलो, यस focus, वहाँ से ये जो लेंथ होती है वो focal length, pole, centre of curvature, radius of curvature, और ये पूरी जो यहाँ पे लाइन पास होती है इमेजनरी, ये principal axis. ओके, तो ये सारे टर्म्स आपको समझने थे। अब हम Image formation देखते हैं concave mirror से, मतलब कैसे कैसे टाइप के इमेज फॉर्म हो सकते हैं। तो यहाँ पे पहला मैं रखता हूँ कि ऑब्जेक्ट जो है हमने रखा है इन्फिनिटी पे, जैसे अभी इसमें सोचा ना हमने कि इन्फिनिटी से लाइट आ रहा है, तो इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट है तो इमेज आपको मैंने अभी अभी समझे कहाँ पे बनेगी, एफ पे, एट focus पॉइंट। साइज उसकी एक यहाँ पे आपको ट्रिक बताता हूँ, अगर बहुत मतलब सी से जितना बाहर होगा ना उतना इमेज आपका छोटा मिलेगा। अगर सी से अंदर ऑब्जेक्ट रखेंगे ना तो इमेज आपको एनलार्ज मिलेगा। तो यहाँ तो इन्फिनिटी वाला सी से काफ़ी दूर हो गया ना, तो काफ़ी छोटा, मतलब उसको ऐसे बोलेंगे डिमिनिश्ड, हाईली डिमिनिश्ड या पॉइंट लाइक डिमिनिश्ड, ठीक है। और दूसरी एक आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि ये जो है ना नटूर है, मतलब कि नेचर, तो इसमें दो पैर होती है, रियल के साथ हमेशा इन्वर्टेड होता है, वर्चुअल के साथ हमेशा इरेक्ट होता है। तो real inverted, virtual erect. तो Concave में सारे जो मेन हम Image formation है वो सब real inverted हो गए, इसमें रियल इमेज फॉर्म होगी। रियल इमेज कब फॉर्म नहीं होती? जब बिहाइंड द Mirror होता है तभी रियल इमेज फॉर्म नहीं होती। जैसे हमारे plane mirror में बोला बिहाइंड द Mirror होती है ना उसमें इमेज, तो रियल इमेज नहीं होती। यहाँ पे देखो इमेज टकरा के वहीं पे Mirror की सेम साइड पे आ रही है, इसीलिए रियल इमेज। तो सारी जितने भी इस साइड होगी वो सब रियल इमेज, जो बिहाइंड द Mirror होगी वही होगी क्या, वर्चुअल इमेज। और lens में क्या उल्टा, lens में उस साइड होनी चाहिए, lens में से तो लाइट पास हो जाती है, तो lens में हम क्या याद रखेंगे, उसमें उस साइड होनी चाहिए, other side of the lens, तो रियल, नहीं तो सेम साइड पे lens पे इमेज फॉर्म हो गई तो वर्चुअल, ठीक है। ये चीज़ याद रखना दिमाग में। तो ये नेचर की भी मैंने बात बता दी। अब यहाँ पे उल्टा करते हैं, अब ऑब्जेक्ट को हम एफ पे रखते हैं तो इमेज है ना इन्फिनिटी पे मिलती है। देखो ऐसे उल्टा उल्टा याद रखना है, बहुत ईजी है, ठीक है। तो इमेज इन्फिनिटी पे मिलती है। अब ऑब्जेक्ट हमने कहाँ रखा, एफ पे, सी से अंदर रखा ऑब्जेक्ट। आपको ऑब्जेक्ट का ही दिमाग में रखना है कि सी से अंदर है या बाहर। तो ऑब्जेक्ट सी से अंदर रखा तो क्या हो गया, साइज मैग्नीफाइड एनलार्ज, मैग्नीफाइड भी लिख सकते हो, एनलार्ज भी लिख सकते हो। और ये तो real and inverted ही जाएगा सब में। आप ऐसा मत करना, यहाँ पे जगह कम है और मुझे वीडियो भी ख़त्म करना है, इसलिए आप real and inverted हर एक पूरा टेबल ऐसे प्रॉपर लिखना, ठीक है। तो ये दो समझ गए, तीसरा हम समझते हैं बियॉन्ड सी, वो बियॉन्ड सी नहीं, सिंगर नहीं, बियॉन्ड सी मतलब कि सी से बाहर कहीं पे भी, इन्फिनिटी जितना दूर नहीं पर सी से बाहर कहीं पे भी, यहाँ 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 ऐसे कहीं पे भी, तो सी से जब बाहर होता है तो इमेज मिलता है बिटवीन एफ एंड सी। कहाँ मिलेगा, बिटवीन सी एंड एफ लिखो या एफ एंड सी। सी से बाहर होगा ऑब्जेक्ट तो इमेज यहाँ पे मिलेगा। फिर से लॉजिक सोचो, ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हमने, सी से बाहर, तो फिर आपको इमेज डिमिनिश मिलेगी। ये तो real inverted ही है, समझ गए। अब उल्टा करते हैं, अब ऑब्जेक्ट हम रखते हैं बिटवीन सी एंड एफ, तो इमेज मिलेगी बियॉन्ड सी। ऑब्जेक्ट जब बिटवीन सी एंड एफ तो इमेज बियॉन्ड सी मिलेगी। अब ऑब्जेक्ट हमने कहाँ रखा है, इन दोनों के बीच में, मतलब कि सी से अंदर आ गया ऑब्जेक्ट, तो वापस इमेज एनलार्ज और ये सेम। अब यहाँ पे एक और कि अगर हम एग्जैक्ट सी पे रखते हैं ऑब्जेक्ट तो इमेज भी एग्जैक्ट सी पे ही मिलती है, और हम साइज भी सी से मेजर करते हैं ना कि सी से अंदर हो ऑब्जेक्ट या सी से बाहर, तो, तो एग्जैक्ट सी पे, तो फिर साइज भी सेम साइज मिलेगी, सेम एज ऑब्जेक्ट साइज।
ये तो रियल इन्वर्टेड। समझ गए? अगर सी पे रखा है ऑब्जेक्ट तो इमेज भी सी पे मिलेगा, और जो ऑब्जेक्ट साइज है वो कैसा, जैसे कि ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पे रखा है जिसका नाम मैं दे रहा हूँ ए बी, तो इमेज वहीं पे सी पे मिलेगी, ऐसे नीचे उल्टी इन्वर्टेड है ना, मतलब नीचे उल्टी इमेज मिलेगी उतने ही साइज़ की, जिसका इमेज का नाम मैं देता हूँ ए डैश बी, ठीक है, तो वैसे मिलेगा। अब जैसे अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे ऑब्जेक्ट होता, ये बी मतलब सी से बाहर बियॉन्ड सी, तो ये बिटवीन सी एंड एफ इधर इमेज मिलता और डिमिनिश मिलता वैसे, ओके। और लास्ट वाला ये एक स्पेशल केस है जिसमें हम ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं बिटवीन एफ एंड पी, मतलब कि इधर इन दोनों के बीच में। अब हमारा एक focus पॉइंट हो जाता है, उससे ज़्यादा अंदर देखो तो आपको नहीं दिखेगा। जैसे आप, आप, आप खुद ही ट्राई कर लो, हमारे आइज़ का जो है ना focus पॉइंट नियरेस्ट जो क्लीन पॉइंट जो है हमारे आई का, वो है 25 सेंटीमीटर हमारे आई lens से। तो मतलब कि आप हमारे आई lens से ऑलमोस्ट 25 सेंटीमीटर से अच्छी तरह से देख सकते हो, थोड़ा और अंदर भी देख सकते हो, पर एकदम नज़दीक ले जाके आप कुछ भी पढ़ने का ट्राई करना तो पूरा ब्लर हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा देर तक मत करना, आइज़ खराब हो जाएगी। तो मतलब होता है ना ऐसा, तो वही यहाँ पे भी ऐसा होगा कि जब focus से अंदर ले लिया तो अब क्या होगा, इसका पूरा नेचर चेंज हो जाएगा और इमेज जो है वो मिलेगी आपको बिहाइंड द Mirror. देखो यहाँ पे गौर के फरमाइएगा, बिहाइंड द Mirror आ गया। बिहाइंड द Mirror मानी ये रियल नहीं रहेगा, अब, अब हो गया वर्चुअल, और वर्चुअल के साथ पैर में कौन होता है, इरेक्ट। इरेक्ट का मतलब क्या, सीधा, मतलब कि ऑब्जेक्ट अगर ऐसा है तो इमेज भी ऐसे वो सीधा ही मिलेगा, ऐसे उल्टा नहीं मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैंने थोड़ा बड़ा बताया, क्यों, ऑब्जेक्ट हमने तो सी से अंदर ही रखा ना, तो लॉजिक तो वही है, सी से अंदर होता है ऑब्जेक्ट तो वो एनलार्ज होता है, तो ये एनलार्ज ही होगा। और यही कॉन्सेप्ट को यूज़ किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट जो इंस्ट्रूमेंट बनाए जाते हैं, ठीक है, उसमें। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको बात बता दूं कि जो Concave Mirror का Image formation है ना, वैसा सेम Convex lens का है Image formation, और Convex Mirror का जो Image formation है वो Concave lens जैसा है, समझ रहे हो। Concave Mirror जो हमने देखा उसका Image formation Convex lens जो कि ऐसा बनेगा, ठीक है, और कन्वर्जिंग lens भी जिसको बोला जाता है। और ये वाला जो मैं बना रहा हूँ दूसरा, ये जो है ये है Concave lens और ये है Convex lens, ठीक है। तो इन दोनों का इस हिसाब से सेम होता है, खाली क्या चेंज करना है देखो ध्यान से सुनना, यही पूरा का पूरा टेबल आप याद कर लो। तो Concave Mirror के साथ साथ Convex lens का भी हो सकता है, खाली Convex lens में आपको इतने चेंज करने हैं कि जहाँ जहाँ पे हम सी लिख रहे हैं ना, सी की जगह पे आपको लिखना है टू एफ। क्या लिखना है, टू एफ। वहाँ पे हम एफ और two F, F one two F one, F two two F two ऐसा लिखते हैं इसलिए। फिर जो Pole है ना Pole, उसकी जगह पे ओ लिखेंगे हम, ऑप्टिकल सेंटर आएगा उसमें, ठीक है। और यहाँ पे बिहाइंड द Mirror की जगह पे, बिहाइंड द Mirror जो था उसकी जगह पे आपको क्या चेंज करना है, same side of the lens, बस बाकी पूरा का पूरा ये छाप दो। ये जो इतना चेंज मैंने तीन बताया वो इसमें चेंज कर दो तो आपका पूरा टेबल किसका बन जाएगा, Convex lens का, Image formation का। देखो वो तो lens वाला तो हम टॉपिक लेने ही वाले हैं, पर साथ साथ में आपको यहाँ पे ये बता दिया, समझ गए। अब यहाँ पे हम Convex mirror का भी Image formation देख लेते हैं। Convex mirror जो है वो मैंने बताया आपको कि Convex mirror कैसा होता है कि यहाँ पे आपको बताया था कि जिसमें इमेज आपको क्या होगा कि इस हिसाब से है, उसमें इनर साइड ऐसे है, आपको आउटर साइड से, पर यहाँ पे ना इमेज यहाँ से लाइट रे तो आता है पर इमेज इस साइड फॉर्म नहीं होती, इसमें ना इमेज हमेशा पीछे ही फॉर्म होती है, बिहाइंड द Mirror ही फॉर्म होती है इसमें, ठीक है। Convex जो Mirror है उसमें हमेशा इमेज कहाँ फॉर्म होती है, बिहाइंड द Mirror. एक चीज़ ये दिमाग में बिठा देना। अब इसमें क्या है कि अगर इन्फिनिटी पे हम रखते हैं ऑब्जेक्ट तो इमेज मिलेगा एफ पे, साइज तो इसमें हमेशा डिमिनिश्ड ही मिलेगी और नेचर भी हमेशा virtual and erect ही मिलेगा। ये इसीलिए क्योंकि ये हमेशा बिहाइंड द Mirror देता है, इसलिए वो ये हमेशा नेचर उसका virtual erect और साइज भी हमेशा डिमिनिश रहेगी। और दूसरा इसमें दो ही Image formation, एक तो इन्फिनिटी पे होता है तो एफ पे मिलेगा इमेज, मतलब कि इन्फिनिटी से दूर पे आ रहा है तो यहाँ पे एफ पे इमेज मिलेगा पर बिहाइंड द Mirror. और दूसरा है इसमें कि बिटवीन इन्फिनिटी एंड पी, मतलब यहाँ पे Pole होगा ना, तो इन्फिनिटी और पी के बीच में कहीं पे कोई भी जगह पे है तो आपको इमेज मिलेगी बिटवीन पी एंड एफ। बाकी ये तो मैंने बोला ऐसे सेम ही रहेगा साइज और नटूर है। अब यहाँ पे आपको एक और एकदम इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूँ कि ये जो है इसीलिए यूज़ होता है हमारे व्हीकल के साइड ग्लास में। हमारे जो व्हीकल होता है उसमें साइड ग्लास होता है, साइड ग्लास में Convex mirror यूज़ होता है। क्यों Convex mirror यूज़ होता है? दो रीज़न। एक तो इसमें इमेज इरेक्ट बताता है, मतलब सीधी बताता है, उल्टी नहीं बताता, ठीक है। दूसरी बात कि इसमें इमेज हमेशा कैसी बताता है, डिमिनिश्ड। तो सोचो कि आपके पीछे व्हीकल्स आ रहे हैं, ट्रक हो या कार हो या कुछ भी हो, तो वो छोटा दिखेगा तो ही क्लियर दिखेगा ना। अगर वही इमेज एनलार्ज होकर दिखेगा तो एक ही पीछे अगर व्हीकल आता आ रहा होगा वही एनलार्ज होकर दिखेगा तो पूरा बाकी का विजन आपका क्या हो जाएगा, ब्लॉक, और एक्सीडेंट होने के चांस हो जाते हैं। तो इसीलिए व्हीकल्स में इसको यूज़ किया जाता है, क्योंकि उसमें जो साइड ग्लास से आपको जो ऑब्जर्व करना होता है जब आप ड्राइव कर रहे हो, तो छोटे छोटे इमेज दिखेगा तो आपको आइडिया आएगा कि भाई ज़्यादा इतने सारा लोग आ रहे हैं पीछे, ठीक है। तो यहाँ पे उसका यूज़ भी है, भले इसका ऐसा है नेचर और साइज़, फिर भी इसका यूज़ है। और इसका तो काफ़ी सब जगह यूज़ होता है concave mirror का, जो आ, कार के और जो आगे स्कूटर के आगे जो होता है ना मेन हेडलाइट, उसमें उसका यूज़ होता है ताकि वो फैले लाइट। फिर जो सर्च लाइट्स में होता है, फिर काफ़ी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स में भी इसका यूज़ होता है, शेविंग Mirror में होता है, काफ़ी सब जगह पे। अब Cartesian convection रूल ये समझ लेते हैं हम। फिर ख़त्म करेंगे ना वीडियो। तो यहाँ पे देखो कार्टेशियन साइन कन्वेक्शन रूल में ऐसा है कि Mirror जो होता है हमारा, जो रिफ्लेक्टिंग, वो यहाँ से उसको हम जो Pole जो गिन रहे थे ना, उसको हम यहाँ पे ओरिजिन जैसा समझेंगे। आप पढ़े हो ना पहले जो कार्टेशियन प्लेन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में ये ओरिजिन होता है, यहाँ पे right side plus number, left side minus, ऊपर प्लस नीचे माइनस, सेम चीज़। अगर यहाँ पे Pole है, रिफ्लेक्टिंग साइड है यहाँ से, तो यहाँ से हम Pole से लेफ्ट साइड कुछ भी डिस्टेंस गिनते हैं कुछ भी, तो वो गिनेंगे किसमें, माइनस, राइट साइड गिनेंगे तो प्लस में। ये जो है हमारा Pole का principal axis, उसके ऊपर कुछ भी होगा तो हम गिनेंगे प्लस में, नीचे कुछ भी होगा तो गिनेंगे माइनस में। तो इसके जैसा ऊपर प्लस नीचे माइनस इधर प्लस, इसको बोलते हैं Cartesian sign convection rule in mirror. तो ये Mirror में ये एक रूल यूज़ होगा जिसका मैं आपको न्यूमेरिकल में फिर कैसे यूज़ करना आपको बताऊंगा। तो अभी आपको क्या करना है, क्या नोट डाउन करना है, ध्यान से सुनो। आपको अच्छी तरह से ये तो सब समझ लिया आपने, ये टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कीजिएगा और ये चेंजेस करके आप Convex lens का भी बना दीजिएगा टेबल, और सेम ये टेबल आप लिखो तब Convex mirror का टेबल लिखने के बाद इसमें भी ऐसे चेंज करके Concave lens का बना देना। Okay, I hope you enjoyed the video. जल्दी ही दूसरा पार्ट लेके आएंगे। Till then bye bye.